Hello my gorgeous angels, welcome back to my YouTube channel. मैं प्रज्ञा आप सभी का welcome करती हूँ हमारे YouTube channel pragya tripathi pandey में। सो, आज मैं आप लोगों के साथ में hairspa का वीडियो शेयर करने वाली हूँ कि parlour में, घर पे, सैलून में hairspa कैसे करना है। जो भी प्रोडक्ट्स आज की वीडियो में मैं यूज़ कर रही हूँ ये सारे मैंने अमेज़ॉन से खरीदे हैं। अमेज़ॉन पे चल रही है प्राइम डे सेल, जिसमें कि आपको ये सारे प्रोडक्ट्स बहुत ज़्यादा सस्ते प्राइस में मिलने वाले हैं। तो जो जो प्रोडक्ट्स मैंने यूज़ किए मैं बता देती हूँ। यहाँ पर मैंने आपको तीन ब्रांड के hairspa क्रीम बताए हैं, लॉरियल, मैट्रिक्स एंड Schwarzkopf। ये तीनों मैं अपने सैलून में रखती हूँ, तो आप कोई भी यूज़ कर सकते हो। शैम्पू भी मैंने वहीं से परचेज़ किया है। सेक्शन क्लिप चाहिए आपने, टेल कोम चाहिए, इतने प्रोडक्ट चाहिए। ये सभी प्रोडक्ट का परचेज लिंक मैंने आपको दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। साथ ही साथ ये पेडल ब्रश का भी मैंने आपको लिंक दिया है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। एंड सबसे पहले स्टार्ट करते हैं हम लोग अपने फर्स्ट स्टेप से। फर्स्ट स्टेप होता है हमारा you know hair wash. तो अगर आपने क्लाइंट ने हेयर वॉश किया भी हुआ है तो भी आपने हेयर वॉश करना ही है। हेयर वॉश करने के लिए आपको एक अच्छा सा शैम्पू यूज़ करना है। मैंने यहाँ पे मैट्रिक्स का शैम्पू यूज़ किया है, आप लॉरियल एक्सटेंशन का भी यूज़ कर सकते हैं। शैम्पू को डाइल्यूट करके यूज़ करिएगा, सीधे डायरेक्ट स्कैल्प पे मत लगा लीजिएगा। अब यहाँ पे क्रीम को हमने बाउल में निकाल लिया, उसको अच्छे से मिक्स कर लिया है, हेयर्स को अच्छे से डीटैंगल कर लिया पैडल ब्रश की मदद से, और उसके बाद उसको हम सेक्शन डिवाइड करेंगे उसके। सो या गाइज, I hope कि आपको मेरा ये hairspa का वीडियो पसंद आएगा। कैसा लगा प्लीज़ कमेंट डाउन ज़रूर कीजिएगा। एंड अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगेगा, आप इसको अच्छा सारा प्यार दोगे, तो मैं ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आपके साथ में शेयर करती रहूँगी। तो यहाँ पर मैंने सेक्शन डिवाइड किया है, you know दो चार पार्ट्स में आपको हेयर को डिवाइड करना है, ईयर टू ईयर, और बैक में आपको इसके दो पार्ट्स करने हैं, और सेक्शन क्लिप से आपको सिक्योर कर लेना। अगर आपके पास सेक्शन क्लिप नहीं है तो आप क्लचर का भी यूज़ कर सकते हो। और पेडल ब्रश से क्या होता है, हेयर फॉल बहुत कम होता है, इसलिए मैं पेडल ब्रश ज़्यादा प्रेफर करती हूँ। सो यहाँ पर अभी सेक्शन को हम टक कर रहे हैं अच्छे से you know section clip की हेल्प से। इससे क्या होता है कि hairspa मेसी नहीं होता है। अगर आप प्रोफेशनली काम कर रहे हो तो सेक्शन क्लिप और सेक्शन डिवाइड करना आपने आना ही चाहिए। अब यहाँ पर मेरे स्टूडेंट्स को मैं क्लास दे रही थी, डेमो दे रही थी hairspa का। तो यहाँ पर क्लास चल रहा है, आ, बच्चे जो हैं प्रैक्टिस कर रहे हैं, क्लास चल भी चुकी है। तो जो बच्चे ने क्लास लिया, डेमो लिया, वो आज अपना यहाँ पे प्रैक्टिकल कर रहे हैं। तो आप देख सकते हैं कि बच्चे कितने अच्छे से क्रीम का एप्लीकेशन कर रहे हैं। तो आपको हमेशा ही नीचे से स्टार्ट करना है, एक इंच का सेक्शन निकालना है, सीधा सेक्शन निकाल करके उसमें आपको क्रीम को अप्लाई करना है, और इस तरह से दो फिंगर की मदद से पूरी क्रीम को आपके हेयर पे अच्छे से आपको स्प्रेड करना है, जिससे जो क्रीम है वो पूरे बालों में लग जाए। फिर आपको टेल कोम की मदद से उसको कोम कर देना, जिससे कि जो क्रीम आपने अप्लाई की है वो बालों के हर हर पार्ट में चले जाए। यही सेम प्रोसेस आपको पूरे हेयर पे करने हैं। एक इंच के बराबर का सेक्शन लेना है, क्रीम को लगाना है, उसको इमल्सीफाई करना है दो फिंगर की मदद से, और उसके बाद में उसको आपको कोम करके नीचे रख देना है। एक बात का ध्यान रखिएगा, अगर आप अपने क्लाइंट को you know cutting sheet wear करा देंगे तो उसके कपड़े नहीं ख़राब होंगे, तो कटिंग शीट वेयर कराना बिल्कुल भी मत भूलना। और अगर आपके बाल हेयर क्लाइंट जो के जो हेयर है वो अगर केमिकली ट्रीटेड है तो फिर आप उसको hairspa जो है लॉरियल Schwarzkopf मैट्रिक्स में से कोई भी देख सकते हो। वर्जिन है तो Schwarzkopf नहीं देना है आपने, मैट्रिक्स और लॉरियल ही देना है। बातें करते करते क्रीम हमारी पूरी अप्लाई हो चुकी है पीछे के पार्ट्स में। अब आएंगे हम आगे के सेक्शन की तरफ। क्रीम इस तरह से अप्लाई करनी है आपको कि क्रीम दिखनी चाहिए बालों के ऊपर से। कई लोगों को मैंने देखा है सूखी सूखी क्रीम लगा देते हैं और सेक्शन डिवाइड नहीं करते, वो सही तरीका नहीं होता है स्पा करने का। और मेरा जो सैलॉन है वो बांदा उत्तर प्रदेश पे है, तो अगर आप लोग भी बैच ज्वाइन करना चाहते हैं हमारा तो आप हमसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। बहुत सारे बच्चे हमारे यहाँ बाहर से आते हैं जो क्लास लेते हैं। डेढ़ महीने का फुल कोर्स होता है, मेकअप की सिर्फ और सिर्फ टेन टू फिफ्टीन डेज़ की क्लास होती है। तो अगर आप मेकअप की ही क्लास करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। गिवन नंबर पे आप हमें कांटेक्ट करिए या आप हमारे सैलॉन के एड्रेस पे भी हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर अभी हमारी क्रीम अप्लीकेशन अच्छे से हो चुकी है। अब हम इस पर इसको you know पाँच मिनट हम रखेंगे, पाँच से दस मिनट स्टीमिंग देंगे ताकि हमारे जितनी भी पोर्स है वो खुल जाए। तो स्टीमिंग अभी यहाँ पर हो रही है और अब हम करेंगे इसके बाद नेक्स्ट स्टेप जो कि है हेड मसाज। हेड मसाज में मैंने बहुत ज़्यादा फास्ट फॉरवर्ड नहीं किया, बिल्कुल भी फास्ट फॉरवर्ड नहीं किया, ताकि आपको हेड मसाज के एक एक स्टेप समझ में आए। हेड मसाज करने से पहले आपको अच्छे से बालों को वेट कर लेना है जिससे बाल बिल्कुल भी खींचे ना, क्योंकि क्रीम लगाने के बाद बाल जो है थोड़ा सा ड्राई हो जाता है। तो अगर आप उस टाइम हेड मसाज करते हो ना तो बाल बहुत ज़्यादा खिंचता है। और मेरे जैसा बंदा जिसको बहुत ज़्यादा बाल अगर कोई छू भी लेता है तो भी बहुत ज़्यादा दर्द होता है, तो मैं तो बिल्कुल भी अलाउ नहीं करती। तो अभी यहाँ पे पहला जो स्टेप होता है वो होता है सर्कुलर मोशन में आपको पांचों फिंगर से घुमाना है फिंगर को स्कैल्प पे और हल्का सा प्रेशर देना है, ठीक है। प्रेशर आप अपने क्लाइंट के अकॉर्डिंग ही दीजिए, क्लाइंट जिस हिसाब से डिमांड करता है प्रेशर का उस हिसाब से आप दीजिए। मुझे प्रेशर काफ़ी ज़्यादा पसंद है तो मैं इसलिए थोड़ा सा हार्ड करवाती हूँ। अगर आप ज़्यादा नहीं बर्दाश्त कर पाते, माइग्रेन की प्रॉब्लम है, तो आप बहुत ही लाइट वेट होकर के प्रेशर बोलिए क्लाइंट को, आप अपने ब्यूटिशियन को पहले ही बता दीजिए। और अगर आप अपनी ब्राइडल बुकिंग कराना चाहते हैं तो आप करा सकते हैं, ब्राइडल बुकिंग भी चल रही है हमारे यहाँ पर, तो आप कांटेक्ट कर सकते हैं गिवन नंबर पे जो मैंने आपको स्क्रीन पे दिया हुआ है। एंड अभी सेकंड स्टेप होता है हमारा क्रिस क्रॉस। क्रिस क्रॉस करना है सभी फिंगर्स को और उसके बाद में आपको you know pressure देना है। तो ये बहुत ही सिंपल स्टेप्स होते हैं जिसके थ्रू आपका क्लाइंट रिलैक्स भी हो जाएगा, उसका अच्छे से ब्लड सर्कुलेशन भी हो जाएगा और साथ ही साथ में you know आपका हेड मसाज भी बहुत अच्छे से होगा। hairspa की जो जान होती है वो होती है हेड मसाज। अब जितना अच्छा हेड मसाज दोगे उतना अच्छा आपका hairspa का रिजल्ट आएगा। अब यहाँ पर नेक्स्ट स्टेप होता है हमारा स्पाइनल कॉर्ड। स्पाइनल कॉर्ड को अच्छे से मसाज करना, आपको इस तरह से प्रेशर देना है और ऊपर जाकर के प्रेशर पॉइंट को हिट करना होता है। जब आप प्रेशर पॉइंट स्पाइनल पे दे रहे होते हो तो फिर आपको शोल्डर पे भी उसको कवर करना होता है। स्टेप्स आप देख लीजिए, स्टेप्स मैं आपको दिखाती जा रही हूँ और बस इन्हीं स्टेप्स को फॉलो करते हुए आपको मसाज करनी है।
I am sure कि आप लोगों को भी नींद आ ही गई होगी हेड मसाज के स्टेप्स देख करके। सो, चलो मेरे वीडियोस ने आपको आराम तो दिया, बस अब इसके बाद में हम कर लेंगे हमारा हेयर वॉश। प्लेन वाटर से हेयर वॉश करना है, टावल ड्राई करना है और ब्लो ड्राई करना है। अगर आप ब्लो ड्राई नहीं कराना चाहते तो बिल्कुल भी ये ऑप्शनल है, आप नहीं कराना चाहते, हीट नहीं देना चाहते, क्योंकि hairspa के थ्रू हम अपने बालों की क्वालिटी को बढ़ाते हैं। सो ये रहा मेरा hairspa के बाद का final result. You can see कि मेरा बाल कितना ज़्यादा ग्लोइंग लग रहा है, कितना हेल्दी लग रहा है, कितना ज़्यादा इवन लग रहा है और थोड़ा सा ना स्ट्रेट भी लग रहा है, क्योंकि जब हम ब्लो ड्राई करते हैं ना तो थोड़ा सा बाल स्ट्रेट भी हो जाता है। सो I hope कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया then please do like, share and subscribe.